सर्दी हो जाए तो अंग्रेजी दवा से सर्दी मिटाना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि सर्दी में कफ होता है और कफ सूख जाता है, फिर खून में घूमते रहते, नाड़ियां जहां कमजोर होती है वहां ब्लॉकेज होता है, या तो ट्यूमर होता है, ब्रेन ट्यूमर अथवा साइटिका अथवा हार्ट अटैक। अंग्रेजी दवा खाकर सर्दी नहीं मिटाना, बिना दवाई के सर्दी मिटे, अपनी और सबकी। दाएं नाक से श्वास लिया, खींचा, रोक रखा, 1.25 मिनट बाएं नाक से छोड़ दिया। ऐसा 4-5 बार करो, 1-2 दिन करो बस, ज्यादा नहीं करना, सर्दी भाग जाएगी। ऐसे जैसे राम का तीर देखकर मुसीबत भाग जाती। अगर गर्मी है, मासिक अधिक आता है, या चिड़चिड़ा स्वभाव है, या और कोई स्त्री संबंधी बीमारी है गर्मी के कारण, आंखें जलती हो, तो बाएं नाक से श्वास लिया, 1.25 मिनट रोका और दाएं से छोड़ा, गर्मी संबंधी बीमारी चट। फिर भी किसी को रात को नींद नहीं आती और मुंह में छाले पड़े हैं तो नाभि होठ फट जाते सर्दी में या मुंह में छाले पड़ते, तो क्या करना है, 50 ग्राम सौंफ, 50 ग्राम धनिया, 50 ग्राम आंवला मिल जाए सूखा, और 50 ग्राम मिश्री। आंवला नहीं मिले तो 3 चीज़ों को कूट के रख दो। 2 चम्मच 10 ग्राम भिगा दिया, दोपहर को 2, 3, 4 बजे सूरज डूबने के पहले मसल के पी लो। मुंह के छाले, मासिक की अधिकता, अनिद्रा सब गायब, गर्मी संबंधी बीमारी सब गायब। अगर घर में झगड़े होते हैं तो एक गिलास लोटा पानी का कुटुंब के बड़ा व्यक्ति पलंग के नीचे रखे। सुबह तुलसी में, बड़ में, पीपल में अथवा ऐसी जगह जहां दूसरे का पैर न पड़े तो अच्छा है। आंवला, अदरक शरबत पीने से गैस संबंधी बीमारियां भाग जाती है। 2 लीटर पानी गैस की तकलीफ वाले, 2 लीटर पानी, 6 बीली पत्ते, 1-2 काली मिर्च उबाल के 1.5 लीटर करो, वो दिन में पियो, गैस की तकलीफ छू। दही खाने से ब्लॉकेज होने का, नाड़ियों में गड़बड़ होने का भय रहता है। दही सीधा नहीं खाना चाहिए, मथ कर लस्सी बनाओ, मक्खन सब खा लो, लस्सी पी लो, खट्टी लस्सी नहीं हो तो वायु दूर करती है, गैस को मारती है लस्सी। गाजर गैस को मारती है, आंवला गैस को मारता है। नारंगी मिल जाए आए है कहना क्या। टमाटर, बाप रे, लाल टमाटर पके, भोजन के पहले 50 से लेकर 200 ग्राम तक आंवले, ये टमाटे काटे, उस पर थोड़ा संत कृपा चूर्ण या नमक मिर्च मिला दे, खाए, हाजमा टनाटन। और आंवले में ताम्र तत्व है, तो खून की जो कमी है, लाल कण की कमी और पीले पीले हो रहे हैं ना, वो सब लालिमा वाले हो जाएंगे। च्यवनप्राश से भी लाली आती है। और आंवला 1 किलो आंवला ले लो, धो के कुकर में डाल दो 3 ग्राम पानी, आंच मिली, आधी सीटी बजी न बजी, वो आंवले उतार दिए, बीज निकाल दिया, कूट पीट के उसकी पेस्ट बना दी 1 किलो आंवले की। हाँ, फिर 1 किलो शक्कर की चाशनी बना दो 1 तार की। अब आंवले की पेस्ट और शक्कर मिलकर 2 किलो हो गया ना मावा। 1 किलो मावा रख दो ऐसे ही फ्रीज में। रोज सुबह 10-12 ग्राम वो मावा लेके आंवले का और गर्म पानी डाल के पियो तो चाय की आदत मिट जाएगी और पेट साफ और धातु मजबूत। अगर ठंडा पानी बनाते हो तो शरबत बन जाएगा। दाढ़ी की दाढ़ी, बाबा का बाबा, औषधि की औषधि। और चाय कॉफी से 10 प्रकार के पॉइजन खोजे गए विज्ञानियों ने। चाय में और कॉफी में टेनिन मिलता है जो गैस की तकलीफ बढ़ाता है और पेट में आगे चल के छाले करते। चाय कॉफी में थिन पाया गया जो सिर को भारी करता है और खुश्की देता है। कैफीन पाया गया किडनी को कमजोर करता है। वोल्टाइल आंतों को कमजोर करता है। और चाय कॉफी में ये जहर पाया गया कार्बोलिक एसिड जो बदहाजमा करता है, एसिडिटी करता है। चाय कॉफी में पेमिन पाया गया जो पाचन तंत्र को कमजोर करता है। एरोमोलिक जो आंतों को हानि पहुंचाता है। साइनोजन जो अनिद्रा और लकवा को बुलावा देता है। चाय में 10 प्रकार की मुसीबतें। और एक्सोलेजिक एसिड जो शरीर को हानि करता है। और 10वां जहर चाय कॉफी में विज्ञानियों ने खोजा स्टिनोयल। स्टिनोयल नपुंसकता लाता है, वीर्य का बल हानि करता है। तो एक तो मोबाइल फोन से और दूसरा चाय कॉफी से वीर्य कमजोर होता है। इसीलिए चाय कॉफी से बचना है तो आयुर्वेदिक चाय स्टॉल पर मिलेगी, पैकेट, उसमें क्या क्या पड़ता है, सौंठ, ब्राह्मी, अर्जुन छाल हार्ट को मजबूत करता है, दालचीनी हार्ट को, तेज पत्ता, कुलजन, शंखपुष्पी, काली मिर्च, लाल चंदन, नागरमोथा, इलायची, जायफल, मुलेठी और सौंफ, इन चीज़ों का मिश्रण करके चाय बनाओ। मैं तो वो पीता हूँ कभी कभी, पाचन अच्छा रहता है। 75 साल में भी जवान हूँ।
अगर मैं ये बाजार जो तुम लोग चाय कॉफ़ी पीते होते तो अभी तो मैं या तो पहुंच गया होता या तो बिस्तर पर लेटा होता। इतना बहुत परहेज हूँ मैं। कभी किधर जाना किधर खाना, टाइम से खाना पीना नहीं होता, टाइम से रहना नहीं होता, हवा बदलती रहती, पानी बदलता रहता है, सब कुछ बदलता रहता है, फिर भी ज्यों का त्यों। तो कुछ ये नियम आप लोग जान लो, ज्यों के त्यों रहो, मजबूत रहो। हमारे बिहारी टनाटन रहता है ना।